नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने के लिए मिलेंगे सुबह से लेकर शाम तक की सारी की सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार breking news हेडलाइन के रूप में। जी हां दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और आपका शेयर ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ ही दोस्तों, वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और उसके पास में जो छोटा सा नन्हा सा घंटी का बेल आइकन है उसे भी जरूर दबाएं ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की अपडेट लगातार मिलती रहे। एक दिसंबर से मोबाइल टैरिफ बढ़ना तय हो चुका है, ट्राई नहीं करेगा हस्तक्षेप। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि एक दिसंबर से देश में मोबाइल टैरिफ का बढ़ना तय हो चुका है। इसका कारण यह है कि दूरसंचार नियामक ट्राई ने फिलहाल टेलीकॉम कंपनियों की ओर से की जाने वाली टैरिफ बढ़ोतरी में किसी भी प्रकार के हस्तक्षेप से इनकार कर दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि आर्थिक संकट का सामना कर रही टेलीकॉम कंपनियों ने टैरिफ में बढ़ोतरी करने की घोषणा कर चुकी है। सबसे पहले वोडाफोन आइडिया ने एक दिसंबर से टैरिफ में बढ़ोतरी करने की घोषणा की थी। इसके बाद एयरटेल ने भी टैरिफ में बढ़ोतरी करने की घोषणा कर दी। टेलीकॉम सेक्टर की दोनों प्रमुख कंपनियों की ओर से घोषणा होने के बाद ही रिलायंस जियो ने भी टैरिफ में बढ़ोतरी करने का ऐलान कर दिया था। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि 10 से 15 फीसदी तक बढ़ सकते हैं टैरिफ। यानी कि दोस्तों, दिसंबर के बाद आप जब भी रिचार्ज कराएंगे तो आपके रिचार्ज की जो कीमत है उसमें 10 से 15 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो जाएगी, जिससे सीधे ग्राहकों पर असर पड़ेगा। युद्ध में टैंक की काल बनेगी ये मिसाइल, सेना ने किया है सफल परीक्षण। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय सेना ने मध्य प्रदेश के महू में spike anti tank guided missile का सफल परीक्षण किया। इस दौरान सेना प्रमुख जनरल विपिन रावत भी मौजूद थे। जी हां दोस्तों, इस परीक्षण के बाद जो है भारत किसी भी दुश्मनी टैंक को जो है तबाह करने की क्षमता हासिल कर चुका है। जी हां दोस्तों, दुश्मन के किसी भी बड़े से बड़े टैंक को ये मिसाइल जो है कुछ ही सेकंडों में तबाह कर सकती है, जिससे भारत की सैन्य ताकत और भी ज्यादा मजबूत हो चुकी है। असम सरकार ने गुटखा व पान मसाला पर लगाई पाबंदी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बिहार और पश्चिम बंगाल के बाद अब असम सरकार ने भी गुटखा और पान मसाला पर पाबंदी लगा दी है। फिलहाल यह पाबंदी एक साल तक लागू रहेगी। राज्य सरकार ने खाद्य सुरक्षा मंत्रालय की ओर से जारी एक अधिसूचना में इसकी जानकारी दी गई। इसमें कहा गया है कि गुटखा और पान मसाला के निर्माण, वितरण और बिक्री पर तत्काल प्रभाव से पाबंदी लगा दी गई है। महिलाएं हो जाएं सावधान, सैनिटरी नैपकिन सही इस्तेमाल न करने से हो सकती हैं कई गंभीर बीमारियां। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि किसी देश का विकास महिलाओं के विकास के समानुपाती होता है। महिलाओं की शिक्षा, स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता देश के विकास के पैमाने की होती है। समाज के रूढ़िवादी होने की कीमत अक्सर समाज के सबसे पिछड़े हिस्से में से एक महिलाओं को चुकानी पड़ती है। पीरियड यानी कि माहवारी को लेकर हमारे समाज में अभी भी कई भ्रम है। ये एक ऐसा मुद्दा है जिसके बारे में आज भी हम खुलकर बात नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से अक्सर ही महिलाओं को अनेक भयंकर स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है। महामारी के बारे में जागरूकता न होने से समाज का पिछड़ापन और मानसिक दिवालियापन उजागर होता है। महामारी की समस्याओं से बचने के कई उपायों में से एक है सैनिटरी नैपकिन।
अनेक सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा इस जागरूकता अभियान चलाए जाने के बाद सैनिटरी नैपकिन के उपयोग में काफी ज्यादा वृद्धि हुई है, लेकिन सैनिटरी नैपकिन के सही तरीके से इस्तेमाल न करने को लेकर भी कई भ्रम है। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है जिससे सैनिटरी नैपकिन का इस्तेमाल न करने या फिर सही इस्तेमाल न करने की वजह से जो है देश की लाखों महिलाएं जो है भयंकर बीमारी का सामना कर रही हैं। इसीलिए दोस्तों हमें भी इसके जागरूकता फैलानी चाहिए हमारे समाज में, हमारे परिवार में। सबसे पहले बोली शिवसेना, फडणवीस का शराब नहीं आएगा काम, पांच साल चलेगी नई सरकार। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि सामना के जरिए गुरुवार को शिवसेना ने देवेंद्र फडणवीस और मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला है। सामना में लिखा है कि देवेंद्र फडणवीस ने नई सरकार को श्राप दिया है, जो उनका भ्रम है। यह सरकार पूरे पांच साल तक नहीं चलेगी। यह सरकार राष्ट्रीय मुद्दों पर नहीं बल्कि महाराष्ट्र और विकास के मुद्दों पर बनी है तथा राज्य के विकास के लिए तीनों पार्टियों में कोई भी मतभेद नहीं है। यह सरकार जो है पूरे पांच साल तक चलेगी। दूध में कितना है पानी, सरकार ला रही है चेक करने की इसके मिलावट पर होगी सख्त सजा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि देश भर में दूध और दूध से बने उत्पादों की गुणवत्ता को सुधारने के लिए food safety and standard authority of India ने एक्शन प्लान जारी कर दिया। इस एक्शन प्लान के तहत राज्य सरकारों के साथ मिलकर तीन दिशाओं में काम किया जा रहा है। इसमें दूध की जांच, मिलावट में रोकथाम और जागरूकता पर काम किया जाएगा। एक्शन प्लान के कारण सभी राज्यों को दूध के लिए जांचने के लिए तीन प्रकार की मशीनें भी उपलब्ध करा दी गई है। इसके बाद अगर दूध में मिलावट पाई जाती है या फिर दूध से बनी हुई चीजों में मिलावट पाई जाती है तो उसके ऊपर भारी भरकम जुर्माना लगाया जाएगा, साथ ही सजा का प्रावधान भी किया गया है। गर्भवती महिलाओं पर soniya gandhi मेहरबान है, कांग्रेस शासित राज्य देंगे छह हजार रुपए नगद। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि soniya gandhi ने सभी कांग्रेस शासित राज्यों से गर्भवती और स्तनपान कराने वाली जरूरतमंद महिलाओं को छह हजार रुपए नगद भुगतान करने के लिए कहा है। कांग्रेस अध्यक्ष ने खाद्य सुरक्षा कानून के तहत ऐसी सभी महिलाओं को यह नगद राशि मुहैया करवाने के लिए कहा है जिन्हें किसी भी दूसरी योजना के तहत मातृत्व सहायता का यह लाभ नहीं मिल पा रहा। कांग्रेस शासित राज्यों ने यह भी कहा है कि मातृत्व सहायता का लाभ महिलाओं को केवल एक बच्चे पर ही नहीं बल्कि दो बच्चों तक मुहैया करवाया जाएगा। इलाज होगा सस्ता, कंपनी 80% दवाओं का दाम घटाने को तैयार। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि दवा कंपनियों ने दवाओं पर ट्रेड मार्जिन 30% रखने का प्रस्ताव मान लिया। इसमें 80% दवाओं की कीमत घट गई है। कंपनियां प्राइस कंट्रोल से बाहर की दवाओं पर ट्रेड मार्जिन कम करेंगे। आपको बता दें कि दवाओं का बाजार सालाना एक लाख करोड़ रुपए का, इसमें नॉन शेड्यूल्ड ड्रग का कारोबार दस हजार करोड़ रुपए का है। और इससे पहले भी मोदी सरकार ने कैंसर और दिल की बीमारियों की दवाओं पर सस्ती की है, साथ ही उन्हें आसानी से उपलब्ध करवाने की भी कोशिश की गई। जी हाँ दोस्तों, अब सरकार ने जो है देश में बिकने वाली 80% दवाओं के दाम घटाने की तैयारी कर दी है, जिससे ट्रेड मार्जिन जो है 30% घटा दिया जाएगा, जिससे आम आदमी को यह सस्ती दवाएं उपलब्ध होंगी। दो दिन में ले ले अपना मुफ्त फास्टैग, वरना एक दिसंबर से देना पड़ेगा दोगुना टोल टैक्स। जी हां दोस्तों, यदि आप भी दोपहिया वाहन को छोड़कर किसी अन्य वाहन के स्वामी हैं और आपको किसी टोल प्लाजा से गुजरना होता है तो जल्द से जल्द मुफ्त में मिल रहा है ये फास्टैग ले लें। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो एक दिसंबर से आपको दोगुना टोल टैक्स भी देना पड़ सकता है। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रहालय कार्यक्रम के तहत एक दिसंबर से देश के सभी टोल प्लाजा पर फास्टैग के जरिए टोल टैक्स वसूली को लागू कर दिया। इस कार्यक्रम का मकसद बाधाओं को खत्म करके यातायात को सुगम बनाना और टोल टैक्स वसूली को आसान बनाना। हालांकि बिना फास्टैग वाले वाहनों के लिए सभी टोल प्लाजा पर एक हाइब्रिड लाइन रखी जाएगी। यदि बिना फास्टैग वाला वाहन गलत लेन में घुस जाता है तो उसके ऊपर दोगुना टोल टैक्स वसूला जाएगा। व्हाट्सएप मैसेज खुद हो सकेगा डिलीट, आप तय कर सकते हैं एक घंटे से एक साल की अवधि। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अक्टूबर के शुरू में ही व्हाट्सएप ने बताया था कि वह डिसअपेयरिंग मैसेज की सुविधा पर काम कर रहा है। इस, इसका मतलब यह है कि व्हाट्सएप के उपभोक्ता जो अवधि तय करेंगे उसके बाद उसके मैसेज खुद डिलीट हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि नए फीचर के तहत व्हाट्सएप चैट के कॉन्टैक्ट इन्फो में ऑन ऑफ का बटन होगा और ग्रुप चैट में सिर्फ एडमिन ऑन ऑफ का फीचर का उपयोग कर पाएगा और मैसेज डिलीट होने के समय अवधि के लिए उपभोक्ताओं को पांच विकल्प में से किसी एक को चुनना होगा। ये विकल्प आपको एक घंटा, एक दिन, एक सप्ताह, एक महीने या फिर एक साल का होगा। उपभोक्ता जिस भी विकल्प का चुनाव करेंगे उतने समय के बाद उसके द्वारा भेजा गया मैसेज अपने आप डिलीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये जल्दी आपको ऑप्शन अपने अपडेटेड व्हाट्सएप में देखने को मिलेगा। रिटायरमेंट उम्र 60 से अट्ठावन साल नहीं करेगी सरकार, मंत्री ने किया है इनकार। जी जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट उम्र 60 से घटाकर अट्ठावन साल किए जाने के प्रस्ताव को खारिज कर दिया। लोकसभा में पीएमओ में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया है कि राज्य सरकार ने ऐसा कोई भी प्रस्ताव तैयार नहीं किया है। मौसम समाचार, आज इन इलाकों में होगी बारिश, एयर पोल्यूशन में आई बड़ी गिरावट। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि दिल्ली एनसीआर में एयर पोल्यूशन में कम हो चुका है और आज दिल्ली में एयर क्वालिटी इंडेक्स में संतोषजनक कैटेगरी में काफी करीब पहुंच गए। जी हां दोस्तों, ये 119 पर आ चुका है जो कि मीडियम कैटेगरी में होता है। ये दिल्ली एनसीआर के कुछ इलाकों में कल हुई हल्की बारिश वहीं हवा की तेज गति का असर कहा जा रहा है और प्रदूषण के स्तर में आगे और भी ज्यादा कमी आएगी। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में दिल्ली में और भी ज्यादा बारिश होने की संभावना जताई गई है। इसी के साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक एक नया पश्चिमी विक्षोभ जम्मू कश्मीर के पास आ चुका है और इसका कारण पहाड़ी इलाकों में जो है भारी बर्फबारी हो रही है, जिससे मैदानी इलाकों में ठंड और भी ज्यादा बढ़ने की उम्मीद है। पूर्वोत्तर राज्यों में भी चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है, जिससे वहां भी रात के तापमान में काफी ज्यादा गिरावट आई है और ठंड ज्यादा बढ़ने की अनुमान लगाया जा रहा है। इसी के साथ ही दोस्तों महंगा हो सकता है सफर, जल्द बढ़ेगा रेल का किराया, पीएमओ ने दी है मंजूरी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि यदि आप रेलगाड़ी में सफर करते हैं तो ये आपके लिए बुरी खबर होगी। भारतीय रेलवे ने रेल के किराए में बढ़ोतरी के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय ने भी रेल किराए में बढ़ोतरी की मंजूरी दे दी है। इसके बाद माना जा रहा है कि भारतीय रेलवे जल्दी किराए में बढ़ोतरी का ऐलान कर सकता है, जिससे आम आदमी की जेब पर सीधा असर पड़ेगा। झारखंड विधानसभा चुनाव, बीजेपी ने जारी किया है घोषणा पत्र, नौकरी आरक्षण का वादा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि झारखंड में विधानसभा चुनाव के लिए सभी राजनीतिक दलों ने कमर कस ली है। इसी कड़ी में 30 नवंबर से शुरू होने वाले चुनाव के पहले केंद्रीय मंत्री और सीनियर बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने बुधवार को पार्टी का घोषणा पत्र जारी कर दिया है। घोषणा पत्र में पार्टी ने रोजगार, शिक्षा और गरीब परिवारों को आर्थिक सहायता समेत कई वादे किए हैं।
अपने घोषणा पत्र में बीजेपी ने हर बीपीएल परिवार के एक सदस्य के लिए नौकरी देने का वादा किया। घोषणा पत्र में स्थानीय युवाओं के लिए नौकरियों के पैदा करने और वहीं स्व सहायक समूह चलाने वाली आदिवासी महिलाओं को पांच लाख रुपए कर्ज देने का वादा किया। पिछड़े वर्ग को सेवाएं, वहीं नौकरी और शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण देने की बात भी कही है और भी ऐसे कई वादे किए। अगर, अगर उनकी सरकार बनती है तो वो राज्य में विकास जो है और भी तेजी से करेंगे। लगातार दूसरे दिन स्थिर रहे हैं पेट्रोल के दाम, डीजल भी स्थिर है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि पेट्रोल के दाम इस साल के सबसे उच्चतम स्तर पर पहुंच चुके हैं और मंगलवार के बाद से ही पेट्रोल और डीजल के दाम में कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिला है और आज पेट्रोल की कीमत स्थिर बनी हुई है और साथ ही डीजल की कीमत भी स्थिर बनी हुई है। जी हाँ दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में भी नरमी देखी गई है। इसी के साथ ही दोस्तों, इंडियन ऑयल की वेबसाइट के अनुसार दिल्ली में आज एक लीटर पेट्रोल की कीमत चौहत्तर रुपए और छिहत्तर पैसे प्रति लीटर पहुंच गई है। वहीं एक लीटर डीजल की कीमत पैंसठ रुपए और तिहत्तर पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गई।
इसी के साथ दोस्तों रुक कर लेते हैं आज के माइंड के सवाल की तरफ। तो।
तो दोस्तों आपके लिए आज का सवाल, जी हाँ दोस्तों आपके लिए आज का सवाल है कि भारत का संविधान कब लागू हुआ था। फटाफट से आप अपना सही जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिए। सही जवाब देने वाले को हमारी टीम की तरफ से जो है एक अमेजिंग और सरप्राइज गिफ्ट दिया जाएगा। तो अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। तो दोस्तों ये थी आज दिन भर की बड़ी खबरें, बड़ी अपडेट, मुख्य समाचार। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो पर लाइक करें, शेयर करें, साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर जाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, तो बेल आइकन को भी ऑन करें। जय हिंद, धन्यवाद।